नमस्कार प्रियदर्शकों हाजिर हो मैं करक लगन के वारहो भाव में शुक्र के प्रभाव को लेकर अब तक हमारी बादचीत मेस लगन से लेकर मिथुन लगन परियंत वारहो भाव में शुक्र के प्रभाव को लेकर के हो चुकी है प्रियदर्शकों करक लगने में शुक्र, सुखेस और लाभेस होते हैं लाभेस होने के कारण इन्हें सरवथा कारक नहीं कहा गया लेकिन आज के परिवेस में देखा जाए तो धन की आवशक्ता, भूमी भवन वाहन की आवशक्ता सभी को है सन्दीप सिंग्जी का है, इन्होंने पूछा है आम आवश्या का दोस है, मंगल दस्मे घर में मिर्द है मोती पहन रखा है इन्होंने, कौन सा रत्म पहनूं, मूंगा या मारिक्य संदीब जी ब्रिश्चिक लगने में सूर्य बृध्ध हो करके बैठे हैं लेकिन बात लगन और लगनेस की पहले होगी वैसे तो इस लगने में मंगल ही सस्ठेस भी होते हैं अगर आप रिण से ग्रशित नहों तो आप मूंगा धारन करिए क्योंकि लगनेस अगर मृत हो तो जीवन काल में कितने भी राजयोग जन्म कुंडली में हो उसका स्रिष्ट लाभ नहीं लिया जा सकता वैसे तो मंगल कुंडली के दसंभाव में दिगबली हैं अतिविसिष्ट कारख हो करके बैठे हैं और लगनेसोकर के लगन को देख भी रहे हैं मृत हैं अतह उन्हीं कारत्न धारन करना ज़्यादा स्रिष्ष्कर होगा सूर्य बृद्धवस्था में हैं, सूर्य को नित्य अर्ग अर्पित करिए, आदित्य हर्दय स्त्रोत्र कापाट करिए, उससे सूर्य में बल आ जाएगा, लेकिन मंगल के लिए मूंगा धारन कर लेना ज्यादा स्रेश्ट होगा करक लगन, कैसा होता है ये लगन, तो कोमलता, प्रधान, भावक्ता प्रधान, कल्पना प्रधान, स्त्रियोचित गुणों से सुसजित ये लगन, जातक आलसी, लेकिन कई बार अपने ही काम के लिए केवल अब लगन में आकर के बैठ जाए सुक्र, जो कि चंद्रमा के नए सरगिक मित्र नहीं है, तो इसमें कोई संसय नहीं कि कल्पना सील, भावक्ता प्रधान, एक अत्यंत स्रिष्ट लगन करक और लगन में ही, यानि जातक के व्यक्तित्तों में, वो ग्रह आकर के बैठ जाए जिसका आधिपत्य खूपसूरती पर है, जिसका आधिपत्य हर उस खूपसूरत चीज पर है, जो आखो को भाती हो, जो मन को मोह लेती हो, और लगन में आकर के अगर यहां बैठ जाते हैं शुक्र, तो धन भाव, लाभ भाव, और भूमी भवन भाहन सुक्का मालिक अगर आकर के लगन में बैठ जाए, तो सबसे पहले तो यह जान लीजिए, कि आपका लगन आपका व्यक्तित्व है, और व्यक्तित्व में भूमी भवन भाहन सुक्का मालिक, लाभ भाव का मालिक आकर के बैठ जाए, तो जातक सबसे पहले तो सुक्षों के तरफ आकरसित यहां बदादू की जातक को सदई वो, स्रेष्ट और अच्छे कारे करके ही लाव अर्जित करना चाहिए, वही लाव उसे फलेगा, तो यहां पर बैठना सुक्र का अत्यंत स्रेष्ट सुध्धुगा, जाकर के सुखेस लगन में बैठ जाएं, लाभेस आकर के लगन में सुर्था में हैं, तो यह अत्यंत स्रेष्ट, अत्यंत स्रेष्ट आपको अपने जीवन काल में भूमी भनवाहन का सुख सदईव प्राप्त होगा, खूब प्राप्त होगा, एक से अधिक घर, एक से अधिक गाड़ी, बड़ी बड़ी गाड़ीयों का सुख और हर वो खू उसका मन अनायास ही आपकी तरफ खिच जाएगा ये केवल सुक्र के लगने में होने के कारण होगा धन लाभ के पीछे आप सदईव भागेंगे और लाभ भी जीवन काल में सदईव बना रहेगा यहां बैठे सुक्र की द्रिष्टी सब्तम भाव पर दामपत्य भाव पर लेकिन चीजों को लेकर के भूमी भवनवाहन का सुख है लेकिन भोग नहीं पाएंगे कलह का वातावरण घर में बना रह सकता है लाभ की स्थिति दिख तो रही है लाभ आ भी रहा है लेकिन हाथ में आते आते कई बार छूट जा रहा है ऐसी स्थिति आएगी दामपत्य जीवन तो रहेगा ठीक लेकिन आप अपने में मस्त पत्नी अपने में मस्त और फलस्वरूप निरस दामपत्य जीवन बहुत सुखद दामपत्य जीवन नहीं कहा जा सकता शुक्र का मृत्त होना शुक्र का अस्त होना कत्त ही ठीक नहीं है अगर ये अस्त होते हैं तब भी मृत होते हैं तब भी आपके लिए सरवथा ये नुकसान देह है आप इनका वो स्रिष्ट लाभ नहीं ले पाएंगे शुक्रवक्री होते हैं तो बहुत हद तक नुकसान के बावजूद ये इतना लाभ तो देही देते हैं कि जो सुख है उन सुखों में आपको प्राप्त सुख कर लेते हैं कमी थोड़ी सी होती है नियूनता होती है इसके बाद आप सुख ले लेते हैं आजाए कुंडली के धनभाव में लाभेस का आकर के धनभाव में होना महाधनी होता है जातको को पैत्रिक शंपत्ती तो प्राप्त होती ही है भूमी भवनवाहन का सुख ये स्वतह अर्जित करता है या था अथवा पैत्रिक संपत्ती से ही अपने जीवन काल में और ज्यादा विकासी कर लेता है शुक्र अगर आकर के सुर्य की रासी में बैठे हैं तो यहां ये बात भी ध्यान रखनी है कि शुक्र सुर्य के नयसर्गिक सत्रू है मित्र नहीं है तातकालिक मित्रता में हुए तब तो फिर धनलाब आजीवन कराते रहेंगे धनलाब भूमी भणवाहन का सुख सब प्राप्त होता रहेगा लेकिन तादकालिक सतुर्ता में हुए, तो कहीं गलत निर्णयों से चारत्रिक पतनता के कारण आप अपने पैत्रिक शंपत्ति को बरबाद कर देंगे, घर में कलह कावातावरण बना करके रखेंगे, लाभ तो होगा, आए तो होगा, पर गलत जगहों पर आपके पैसे और यहां पर बैठे अगर शुक्र तातकालिक सत्रुता में हो, मृत अस्त अथवा पापक रहस्य द्रिश्ट हो, तो जातक सराब पर सबाब पर पैसे उड़ाएगा और कई बार अपनी पैत्रिक शंपत्ति को इन्हीं में स्वाहा कर देगा। इसमें कोई संसे नहीं, लेकिन अगर तातकालिक मित्रता में हैं तो सम हो जाएंगे और सम होने की अवस्था में आपको ये भूमी भवन का सुख जो पैत्रिक सुख है वो देंगे, लाभित्याधी भी देंगे, लेकिन स्वास्त को लेकर के जरा सचेत रहिएगा, स्वास्त स समस्या होगी, अस्त और मृत्य होने पर इनसे समंधित तत्व कमजोर हो जाएंगे, इनका जिन सुखों पर इनका आधिपत्य है, वो सुख कमजोर होकर के जीवनकाल में प्राप्त होगा, और इनसे समंधित वैसे ये बहुत बड़े-बड़े कोई रोग नहीं देते, लेक पर आकर के बैठे हैं सुक्र तो सावधान हो जाईए, ये नीच रासी में है, सुखेस और लाभेस का आकर के नीच रासी में हो जाना, वैसे तो बुद्ध आसपास ही होंगे यहां हों, अगर यहां होंगे तब तो परिवर्तन और केंद्र में होने के कारण इनका निचत भ पहंग नहीं होता, तब तो पैस सब से पहले कहूंगा कि आपको जीवन काल में एक बात याद रख लेनी है, स्त्री पतनी छोड़ करके, अगर पुरुष हैं, तो पतनी छोड़ करके बाकी स्त्रीयों को अपनी मा या बहन मान लीजिए, एक दूसरा, मित्रता करिए, सब के साथ जुड़िये, लेकिन विश्वास बहुत जल्दी किसी पर मत करिये, क्योंकि यहां धोखा खाएंगे, और अपना सब कुछ गमाएंगे, रोग में पढ़ जाएंगे, परेसानी में पढ़ जाएंगे, और नाना प्रकार के कस्ट, अपमान सहेंगे सु अलग, घर में कल होगा सो अलग, छोटे भाई वहनों से समंद्ध खराब होगा सो अलग, यानि कि अगर नीच रासी में बैठे शुक्र, और अगर उनका निचत्त भंग नहीं होता, तो यह आपको हर प्रकार से कष्ट प्रदान कर देंगे, आपके चरित्र को यह कमजोर करा देंगे, और इ लेकिन वो भोग ही आपके जी का जंजाल बन जाएगा, अतह यहां पर बैठे हैं सुक्र, तो शाओधान हो जाएए, अगर उनका नीचत्त भंग नहीं होता है, तो नीचत्त भंग हो जाने की अवस्था में एक फायदा है आपके लिए, आप अपने आपको अगर सम्हाल कर के रखें, तो चुकि उनकी द्रिष्टी भाग्य भाव पर उच्ची द्रिष्टी पढ़ रही है, और आपके भाग्य का सम्पूर्ण लाभ आपको प्राप्त होगा, भाग्य से सम्मंधित सुख मिलेगा, पराकरम से सुख मिलेगा, छोटे भाई बहनों से समंधित सुख आपको प्राप्त हो जाएगा, वक्री होते हैं, सुरिष्ट लाभ आपको मिल जाएगा, मृत और अस्त होने पर और ज्यादा नुक्सान, हलाकि बलाबल देने के लिए मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि नीच रासी में जाकर के और मृत भी हो जाएं, तो वो कहीं न कहीं, जरा गौर करिए, सुक्र को बरबाद करना है, तो कैसे करेंगे, जनमजात सुक्र तो आपके अंदर है, वो तत्व तो आपके अंदर है, लेकिन बरबाद करना है, तो बरबाद कैसे करेंगे, तो मान लीजे कि नीच रासी में बैठ कर मृत हो जाए, तो जातक अपने गलत कारिय के कारण गलत संगती के कारण अपने सुक्र को तबाह कर देगा अपने भौतिक सुक्र को तबाह कर देगा अपने अईस्वरी को बरबात कर देगा भूमी भनवाहन से संबंधित जो सुक्र उसे प्राप्त होना चाहिए था उसमें अपने हाथो वो आग लगा देगा यहां प फिर भी कहूंगा कि यहाँ पर निचत्व तो भंग हुआ लेकिन आपको अपने चरित्र को बहुत सम्हाल करके रखना है नहीं तो दिक्कत में होंगे। अस्त और मृत्व होने पर भी प्रभाव कमजोर केवल वक्री होने पर स्रिष्ट लाभ आप इनका ले सकते हैं। आजाए कुंडली के चतुर्थ भाव में यहाँ पर बैठेंगे सुक्र तो बना देंगे मालब्य नामत महापुरुस योग लेकिन एक बात ध्यान रखने वाली है कि इनहीं की रासी यहाँ पर पड़ी है तो क्या इनकी रासी होने से इनका स्रिष्ट लाभ आप नहीं ले प पत्यका सुक्र लाभ जीवनकाल में एक से अधिक छेत्रों से सदैव बना रहेगा यानि लाभ के मामले में आपको कतई कोई परिशानी नहीं अस्त और मृत तो बहुत कस्ट यानि जितने सुक्र मिलने चाहिए उन सुकों को नीचे ला देंगे और इनका बलवान होना कुं अधर्मभाव पर तो देखा जाए तो कारेक छेत्र में भी श्रिष्ट सफलता दिलाने वाले होंगे हर प्रकार से आपको फायदा दिलाने वाले होंगे अब यह बिचार कиля जा सकता है कि यहां पर बैठे हैं शुक्र तो क्या जातक शुक्रकारतना धारण कर ले तो मैं पुरुश्योग बहुत स्रेष्ट और दूसरा यहां बैठ करकि यह भूमी भवन वाहन मा का सुख हर सुख आपको प्रदान कराएंगे दामपत्य सुख हित्यादी हर सुख आपको प्राप्त हो जाएगा करम स्थान को देख करके भी लाभ देंगे वक्री होते हैं तो फिर र त्रिकोन राजियोग होगा लेकिन दूसरा कहूंगा कि मंगल के साथ तातकालिक मित्रता देख लीजे अगर मंगल के साथ तातकालिक मित्रता होती है तो सवस्था में आपको संतान सुख संतान सिख से सुख हित्यादी ज्यान का सुख सब प्राप्त हो जाएगा यहां पुनह वो बात दुहरा देता हूं कि यहां बैठे हों यहां बैठे हों यहां बैठे हों और यहां बैठे हों इन जगहों पर बैठे सुक्र और यहां भी बैठ करके लगभग लगभग जातक को जोतिस में रुची दिलवा देते हैं और वैसे भी कुंडली में कहीं भी बैठ अगर शुक्र कुंडली में बलाबल के साथ तो जातक को तंत्र विद्या, गुप्त विद्या, रहस्यात्मग विद्या, जोतस विद्या, इन सबों में गहरी रुची होती है और ये विद्याएं जातक को समझ में भी खूब आती हैं वक्री होने पर प्रभाव में नियुनता तुआए लेकिन फिर भी आप इनके सुखों को समपुरुणता ले सकते हैं मृत और अस्त हो जाते हैं तब क्या होगा? तो मृत और अस्त होने में कही न सिकायत हो जाएगी परिषानी होगी विसेश रूप से संतान सुखों में कमी ला देंगे ज्ञान से जो लाभ मिलना चाहिए जितना आप भुधिमान है उतना सुख नहीं ले पाएंगे यानि मृत और अस्त होना शुक्र का तो बिल्कुल ही ठीक नहीं है आजाए कुंडली के सश्ठम स्थान में रोग रिपू रिण भाव में अब यहाँ पर सुखेस का और लाभेस का आकर के होना लाभ भाव में रिणेस आकर के बैठे हैं तो रिण लेकर के काम करिए, खुब काम करिए आपके लिए ये सूत्र दे देता हूँ कि पैसे हैं आपके पास तो पैसे को बैंक में डाल दीजिए और बदले में जाकर के रिण उठा लीजिए रिण लेना आपके लिए बुरा नहीं है गुरू की डासी में बैठे हैं अगर गुरू के साथ तातकालिक मित्रता में आ जाते हैं तो मित्र होंगे गुरू के साथ तातकालिक मित्रता में होने की अवस्था में मित्र हो जाएंगे और उस अवस्था में मैं आपको सलाह दूँगा रिन लीजिये रिन लेना आपके लिए कभी बुराई वाला नहीं है रिन से आपको नुक्सान कत्ताई नहीं है लेकिन अगर रिन दिया तो सुख दिया और समझ लिजिये कि लाव को स्वाहा किया सो भूल करके भी रिन दीजिये मत रिन ले सकते हैं आप विशेश रूप से देख रहे हैं कुंडली में तो ये जरूर देखिए ये राहू के संबंध में न हो सनी के संबंध में न हो मंगल और सुरे के संबंध में न हो क्योंकि ये भोग है भोग तो होगा पक्का चाहे किसी के साथ भी भोग होगा लेकिन भोग नहीं उसका दुरुपयोग शुरू हो जाएगा और फलस वरुप आप रोगी हो जाएगे अतह याद रखिएगा कि शुक्र सुभग्रह जैसे गुरु से दृष्ट हो तो जादा बढ़िया है गुरु से दृष्ट होना कहीं जादा बढ़िया है इनके उपर सनी त्यादी की दृष्टी तो बिल्कुल न हो क्योंकि सनी की दृष्टी राज भंग कर देती है यहाँ बैठे सुक्र की जो दृष्टी बारह में भाव पर पड़ेगी तो मैंने कहा कि यह बहुत बढ़िया है आप अपने भौतिक सुखो पर सदा खर्च करेंगे आपकी चाह सदा लगजरियस होगी इस तरह इतने छोटे घर में है तो इतने बड़े के बिना लिये बिना आपको नींद नहीं आएगी गाड़ी अगर छोटी है तो बड़ी गाड़ी के लिए सदय उप्रयत नसील रहेंगे और इसमें कोई गुराई नहीं है क्योंकि शुक्र भोग है तो भोग तो कराएंगे ही लेकिन ये दामपत्य के कारक है अगर अतिसत्रुता में आकर के बैट जाएं तो दामपत्य जीवन को कमजोर कर देंगे दामपत्य सुखों में कमी हो जाएगी और यहां बैठे हो और कहीं से सुक्र सनी की राहू और सनी की दृष्टी पढ़ जाए तो फिर समझ लीजिए कि दामपत्य जीवन में भी समस्या संतान सुख में भी कमी और कई तरह के भोगों में भी कमी उत्पन कर देंगे मृत और अस्त होते हैं तो सीदी सी बात हैं इनके से संबंदित सुखों में कमी हवक्री होते हैं कोई दिक्कत नहीं रिजल्ट आपको इनका स्रिष्ट मिल जाएगा आज आए कुंडली के सब्तम स्थान में यहां बैठे मित्र रासिस्त सुक्र लगन को देखेंगे और आपके व्यक्तित्तों को अध्भूत बना देंगे दामपत्य जीवन को ये कमजोर कर देंगे अगर अकेले हैं अगर यहां पर बैठ कर वो अकेले हो जाते हैं तो दामपत्य को तहस नहस कर देते हैं खराब कर देते हैं लेकिन अगर अकेले नहीं है तो उस अवस्था में लगन परिम की दृष्टी पहले तो आपके व्यक्तित्त को अध्भुत बनाएगी और यही बड़ी सबसे बड़ी समस्या है कि आपके व्यक्तित्त को अध्भुत बना देगी फलस्वरूपती हो या पत्नी दोनों को आप दोनों आपको लेकर करके शंसय में रहेंगे सक में रहेंगे और दामपत्य जीवन का खर सुखों में कोई कमी नहीं वाहने बाला है यहाँ पर बैठकर की यह विश्यास नुकसान दामपत्य को ही पहुँचाते हैं और किसी चीज को नहीं वकरी होने की अवस्ता में भी निउन्द्था जाती है औस और मृत ये दोनों नहीं होने चाहिए होते हैं तो रजल्ट कमजोर हो जाएगा अब आजाए कुंडली के अश्टम स्थान में यहां पर बैठे हैं सुक्र तो क्या करेंगे सी बात है सुखेस और लाभेस का आकर के अश्टम स्थान में होना इससे संबंधित यान अगर कहीं गलती से ही पर केतू बैठ गया हो तो ऐसा व्यक्ति धूर्थ होगा ऐसा व्यक्ति किसी को भी अपनी बातों में फास लेने वाला होगा ऐसे लोग ही तंत्रमंत्र इत्यादी कारे करके दूसरों को आडंबर दिखा करके उनसे पैसे ठग लेते हैं क्योंकि केतू आडंबर करवाएगा और शुक्र इन सब छेत्रों से सम्मंधित ग्यान थोड़ा सा जातक के पास हो जाएगा और लोगों को अपने विक्तित्तों के प्रभाव में ले लेगा यहां बैठे सुक्र धनभाव पर देखेंगे और जैसा कि मैंने कहा धनाधी के छेत्रों में कोई कमी तो नहीं आने देते वो लाब देते रहते हैं लेकिन फिर भी यहां श्टम में बैठे हैं तो स्वास्त का खयाल रखना जरूरी है मा के सुखों में कमी कई वार कर देंगे भूमी भवनवाहन के सुखों में भी थोड़ी कमी आ जाती है जातक को घर इत्यादी लेने में जीवनकाल में थोड़ा कस्ट और परिसानी होने लगता है आजाइए कुंडली के अस्त और मृत होने की अवस्था में भी सुखों में कमी ही कहूंगा वक्री होते हैं तो प्रभाव नियून लेकिन फिर भी रिजल्ट मिल जाएगा लेकिन फिर भी मैं यहां बैठे सुक्र में पाया कि थोड़ा सा भूमी भवनवाहन का सुख जातक को जीवनकाल में है भी तो वो उसका संपुरर सुख ले नहीं रहा है उसको भागते भी उसका दिन बीत रहा है आजाए कुंडली के भग्यभाव में यहां पर सुक्र उच्चरासी में हो जाएंगे सबसे पहले तो केंद्र त्रिकोंड उपर से उच्चरासी में भग्यभाव में आकर के हो जाना सुखेस का आकर के भूमी भग्यभाव में होना अत्यंत स्रेष्ट जीवनकाल में स्रेष भवन का सुख, भूमी का सुख, बड़ी बड़ी गारियों का सुख, विदेश यात्रा का सुख, विदेश आना जाना लगा तार लगा रहेगा, विदेश से आ जाकर के आप भनागमन करेंगे, जोतिस बनिये, जोतिस सीखिये, जोतिस आपको बड़ी सरलता से आ जाएगा, तंत्र मंत्र से संबंधित विशय आपको बड़ी सरलता से आ जाएंगे, इससे भी आप लाभ कमा सकते हैं, यहां बैठे सुक्र नीच दृष्टी डालेंगे पराक्रम भाव पर लेकिन, चुकि खुद वो उच्च हैं और केंदर त्रिकोण योग में हैं, अतह आपके लिए फाइदे मंदसित होने वाले हैं, आपके लिए स्रेष्ट लाभ दाई हैं, और हर तरह का सुक्र आपको प्रदान करेंगे, यहां पर बैठ करके छोटे भाई वहनों को भी लाभ तो दिलवाएंगे, लेकिन संबंध उनसे कभी स्रेष्ट आपका नहीं रह पाएगा, या य आगे भाव में तुम्हें बता चुका स्रेष्ट हैं, वक्री होते हैं, तो रिजल्ट कमजोर हो जाएगा, अस्त और मृत नहीं होने चाहिए, उस अबस्था में भी प्रभाव इनका कमजोर हो जाएगा, यहां से द्रिष्टी भी इनकी वो स्रेष्ट लाभ नहीं दे घर भूमी भवन वाहन का सुख संपूर्णता आपको आपके जीवन काल में प्राप्त कराएगा, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं है, अपने घर पर द्रिष्टी डालेंगे तो भाव की बृधि कर देंगे और यह सारा सुख आपको जीवन काल में प्राप्त होता रहेगा, म अस्त होते हैं तो सुरी अपना प्रभाव ले लेंगे, मृत होते हैं तो सिदी सी बात है इनसे संबंधित जितने भी तत्व हैं, यानि जो सुख हैं, अईस्वरे का भोग है, उसमें कमी आ जाएगी, वक्री होते हैं, रिजल्ट थोड़ा नियून हो जाएगा, अस्त होते जिवन काल में जातक एक नहीं, अनेको घर का मालिक वनेगा, खूब घर खरीदने में उसकी रूची होगी, या स्थाई संपती खरीदने में उसकी रूची होगी, तो अच्छे काम ही करिएगा, अच्छे कारे से कमाया हुआ धन, आपके लिए स्रेष्ट होने वाला है, संतान इत्यादी भाव को देखेंगे ज्यान की बृधी कराने वाले होंगे जोती सित्यादी छेत्रों में रूची दिलाने वाले होंगे यहां से भी आपको लाभ मिलेगा संतान से समंदित सुखों में भी लाभ मिलेगा इस्त्री संतती कन्या संतती दिलाने वाले होते हैं य यहां पर सुक्र अत्यंत स्रेश्ट और मित्र रासी में बैठे हैं तो आपको अत्यंत सव भाग्य साली बना देंगे यानि आप करक लगने के हैं और बार्वे भाव में बैठे हैं सुक्र तो कहना ही क्या यह अत्यंत स्रेश्ट है और यहां बैठे सुक्र की दृष्टी पड लगा सकते हैं, यहाँ पर बैठेंगे, तो आपको हर चीज ब्रेंडेड चाहिए, जो लेंगे आप ब्रेंडेड, फलस्वरूप पैसे टिकेंगे नहीं, आपके पास पैसे खूब खर्च होंगे, आए नहीं की जाने के लिए तयार, सराब से दूर रहिएगा, सबाब से दू उसके सही मद में जाएंगे, फिर वो भूमी भवन वाहन का सुख पने परिवार को सारा सुख दे सकेगा, अस्त और मृत होने पर लाब में कमी, वक्री होने पर भी इनके रिजल्ट में थोड़ी म्यूनता, लेकिन फिर भी आपको भूमी भवन का सुख और लाब बना रहे हैं, यहां पर बैठे हैं तो बहुत सोच समझ करके ही आप इनके रतनों को धारन करिए, बार्वे भाव में अगर आपके अंदर चारित्रिक दुर्गुनता नहीं है, तब आप इनके रतन के बारे में विचार करिए, न करिए, गिंति के कुछ भाव में मैंने इनके रतन के इसके बारे में आपको बताया, आप चाहे, तो इनका रत्मधारण कर सकते हैं. शुक्र को बलवान बनाने के लिए मादूरगा की आराधना करनी चाहिए, शुक्र के मंतर का जब करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ग्यानी है, बहुत ग्यानी, सर्वसास्त्र प्रवक्तारं, भारगवं प्रणमाम में हम सभी सास्त्रों के प्रवक्ता हैं, ग्यानी हैं, इनके मंत्र का जब करके आपको लाभ मिल सकता है, मादुरुगा की आराधना करके, घर के करीब किसी भी दुरुगा किसी मुख also करके कोई ब्यात्तर जो मैं कह रहा हूं किसी से सुनकर और उसका जब करें आपको लाज मिलेगा तो यह था करक लगनेके बारहो भाव में शुक्र का प्रभाव कल हम जानेंगे सिम्ह लगन के बारहो भाव में शुक्र के प्रभाव को जाते जाते आप सब उसे एक बड़ा सरल प्रश्ण पूछ रहा हूं जन्म कुंडली में विमल योग का निर्माण कैसे होता है जन्म कुंडली में विमल योग का निर्माण किस प